गुड इवनिंग दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube चैनल AMU class के कला सीरीज के रात के आठ बजे के आज के श्रृंखला में। वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी को बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि आपने कल हमारे बेटे के बर्थडे के लिए इतना सारा प्यारा प्यारा विशेष दिया, इसके लिए थैंक यू वेरी मच साथियों। ये एहसान आने वाले फ्यूचर में हमारा बच्चा कभी नहीं भूलेगा और जब बड़ा होगा तो उसे भी पता चलेगा कि कितनी सारी दुआएं उस बच्चे को दूर दूर से लोगों ने दी हैं। तो चलिए इन्हीं बातों के साथ शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न का, जो आपके स्क्रीन पे मौजूद है। और प्रश्न हमारा कह रहा है, इंदिरा का पियानो इंस्टॉलेशन में किसने बनाया था? इंदिरा का पियानो, ठीक है, इंस्टॉलेशन माध्यम में इनमें से किसने बनाया था? सुबोध गुप्ता ने, विवान सुंदरम ने, नलिनी मलिनी ने, या इनमें से कोई नहीं? एक बात मैं आपको बता दूं कि ये तीनों के तीनों जो कलाकार हैं ये इंस्टॉलेशन ही कलाकार हैं, ठीक है, तीनों के तीनों इंस्टॉलेशन कलाकार हैं, लेकिन इनमें से एक शख्सियत ने इंदिरा का पियानो बनाया था, वो कौन है? पहला प्रश्न है। तो पहले प्रश्न के उत्तर की शुरुआत करते हैं। उम्मीद है आपके कमेंट शुरू हो गए होंगे। इसका सही जवाब है मित्रों बी, विवान सुंदरम ने। अगला प्रश्न है, बालादत्त पांडे किस शैली के चित्रकार हैं? यथार्थवाद के, अति यथार्थवाद के, प्रभाववाद या समीक्षावाद? बालादत्त पांडे ये जो चित्रकार हैं कौन से शैली के इसमें से चित्रकार हैं? बालादत्त पांडे साहब, ठीक है। तो चलिए साथियों फटाफट कमेंट लाइक शेयर करते रहिएगा। दूसरा प्रश्न हमारा है और इसका सही जवाब है मित्रों समीक्षावाद, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है और कह रहा है प्रश्न, संवाद नामक प्रसिद्ध चित्र इनमें से किनका है? ठीक है, संवाद ये चित्र है और किसके द्वारा ये चित्र बनाया गया? अनुपम सूद के द्वारा या हिमा कौल के द्वारा, जहांगीर शाबावाला के द्वारा या फिर तपन दास के द्वारा? तो किस कलाकार के द्वारा इसमें से संवाद नामक चित्र चित्रित किया गया?
हमारा तीसरा प्रश्न कह रहा है, जिसका सही जवाब है मित्रों ए, अनुपम सूद के द्वारा। ठीक है, अगला है आइसक्रीम नामक पेंटिंग के रचनाकार हैं। आइसक्रीम क्या है? आइसक्रीम नामक पेंटिंग के रचनाकार इनमें से कौन है? ए रामचंद्रन, विकास भट्टाचार्य, मंजीत बाबा या तैयब मेहता। किसने आइसक्रीम नामक पेंटिंग की रचना की? यह हमारा चौथा प्रश्न है। टॉप तीस प्रश्नों की श्रृंखला में लाइक शेयर के साथ आगे बढ़ते रहिएगा वीडियो में शुरू से अंत तक। चौथे प्रश्न का जो सही जवाब है वो हो जाएगा मित्रों सी, मंजीत बाबा का। मंजीत बाबा का ये बनाया हुआ पेंटिंग है और आपको मैं बता दूं इसी पेंटिंग की वजह से उन्हें ख्याति प्राप्त हुई थी आइसक्रीम नामक। ठीक है, तो कभी आपसे पूछ दे कि मंजीत बाबा की कौन सी पेंटिंग से उन्हें ख्याति प्राप्त हुई थी, तो आइसक्रीम नामक पेंटिंग से। ठीक है, पांचवा प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। वह कलाकार जो आकाशवाणी में गायन के कार्यक्रम में भी भाग लेता था। ठीक है, आकाशवाणी मतलब कि रेडियो। ठीक है, आकाशवाणी जो जहाँ जगह होती थी रेडियो की जो जगह होती है रेडियो, अब तो लोग रेडियो को इस्तेमाल करते ही नहीं है। रेडियो पहले लोग इस्तेमाल किया करते थे, टीवी के साथ साथ रेडियो का इस्तेमाल ज़्यादा था, तो उसमें चैनल आता था आकाशवाणी। चैनल अभी भी आता है आकाशवाणी, लेकिन रेडियो में सुनने को मिलता था। तो उस कार्यक्रम में वो जो गायन कार्यक्रम में भाग ले लेते थे वो कलाकार, तो उनका नाम इसमें से क्या था? सतीश गुजराल, अकबर पद्मसी, के जी सुब्रमण्यम या ए रामचंद्रन। तो मित्रों वो थे ए रामचंद्रन। कौन थे? ए रामचंद्रन थे जो भाग लिया करते थे। अगला प्रश्न है द ब्लू साड़ी क्या है? द ब्लू साड़ी नामक चित्र के चित्रकार कौन है? जोगेन चौधरी, अकबर पद्मसी, जय झरोटिया या लक्ष्मण पै। तो साथी मेरे टॉप तीस प्रश्नों की श्रृंखला जो आपको रात के आठ बजे आपके अपने चैनल AMU CLASSES पे दी जाती है, सिलसिला चल पड़ा है और छठे प्रश्न पे हम लोग मौजूद हैं। और छठे प्रश्न का कहना है कि ब्लू द ब्लू साड़ी नामक चित्र किसका है, जिसका सही जवाब है ए जोगेन चौधरी का बनाया हुआ। ठीक है, सातवां प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। प्रश्न संख्या सात का कहना है 1890 ग्रुप का वह कलाकार जो कवि और लेखक दोनों था। कवि और लेखक, बोथ ऑफ ईच अदर, ठीक है, कवि और लेखक दोनों था। 1890 ग्रुप का वह कलाकार कौन था? ठीक है, इसमें से जगदीश स्वामीनाथन थे, अब्दुल रहमान जुगताई थे, गुलाम मोहम्मद शेख थे या अकबर पद्मशी। ठीक है, प्रश्न क्या है? 1890 ग्रुप का वह सदस्य कवि और लेखक दोनों ही था, कौन इनमें से? तो मित्रों सातवां प्रश्न है जिसका सही जवाब है गुलाम मोहम्मद शेख। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है स्पेस डिवीजन किस चित्रकार के चित्रों के मुख्य विशेषता थी? क्या है स्पेस जो डिवीजन था, स्पेस डिवीजन, वो कौन से चित्रकार की बेहतरीन और मुख्य विशेषता रही? अकबर पद्मशी की, जगदीश स्वामीनाथन की, जयराम पटेल की या शंखो चौधरी की? तो इसका सही जवाब है मित्रों आपका बी, जगदीश स्वामीनाथन के चित्रों की मुख्य विशेषता थी। ठीक है, क्या? स्पेस डिवीजन। ठीक है, नौ नंबर प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या नौ कह रहा है हमारा, आनंद कुमार स्वामी ने लगभग कितने ग्रंथों की इनमें से रचना की है? कला समीक्षक, कला इतिहासकार आनंद कुमार स्वामी ने कितने ग्रंथों की रचना की? पचपन, पैंसठ, सत्तर या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो यह है आपका प्रश्न संख्या नौ। ड्रॉप करते रहिए अपने प्रश्नों के उत्तरों का कमेंट्स, लाइक और शेयर के साथ, ताकि बाकी लोग भी हमारे टीम का मेंबर हिस्सा हो सकें। इस प्रश्न का सही जवाब है डी, इनमें से कोई नहीं। उन्होंने लगभग साठ पुस्तकें लिखी थी जो इस ऑप्शन में मौजूद नहीं है। तो साथियों हमारा अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे मौजूद है और प्रश्न नंबर दस कह रहा है कि कुर्सी पर बैठा उल्लू नामक चित्र के चित्रकार हैं। कुर्सी पर बैठा उल्लू, इस चित्र को रामचंद्र शुक्ल ने बनाया या फिर ए रामचंद्रन ने बनाया, प्रयाग शुक्ल ने बनाया या राम कुमार ने बनाया है। ठीक है, कुर्सी पर बैठा उल्लू नामक चित्र के चित्रकार कौन है? दसवां प्रश्न है हमारे स्क्रीन का और इसका सही जवाब है रामचंद्र शुक्ल के द्वारा बनाया हुआ ये चित्र है। ठीक है, अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर, देवकी नंदन शर्मा ने भीति चित्रण का प्रशिक्षण लिया था, इनमें से किससे? देवकी नंदन शर्मा पक्षियों के चितेरे कहे जाते हैं, पक्षियों का चित्रण में करने में माहिर थे। उन्होंने भीति चित्रण का प्रशिक्षण लिया था विनोद बिहारी मुखर्जी से, नंदलाल बोस से, इन दोनों ही कलाकारों से, या इनमें से कोई नहीं। ये दोनों के दोनों कलाकार बंगाल शैली से बिलोंग करते हैं। तो क्या इन दोनों बंगाल शैली के कलाकारों से भीति चित्रण का प्रशिक्षण इन्होंने लिया था या फिर किसी एक से? यह है हमारा प्रश्न, या किसी से नहीं। ग्यारहवां, जिसका सही जवाब है मित्रों सी, दोनों ही, यानी विनोद बिहारी मुखर्जी और नंदलाल बोस दोनों ने ही नंदलाल शर्मा को भीति शिक्षण का प्रशिक्षण दिया था। ठीक है, बारहवां प्रश्न कह रहा है आपका, भारत में मैक्सिकन अभिव्यंजनवादी चित्रकार कौन थे? <coughs> ठीक है, भारत में मैक्सिकन अभिव्यंजनवादी चित्रकार रामकुमार वर्मा थे या सैयद हैदर रजा, भावेश चंद्र सान्याल या सतीश गुजराल। ठीक है, मैक्सिकन अभिव्यंजनवादी चित्रकार किसे कहा जाता था इसमें भारत में? तो मित्रों सतीश गुजराल को मैक्सिकन अभिव्यंजनवादी चित्रकार कहा जाता था। अगला प्रश्न है, सतीश गुजराल का प्रिय माध्यम क्या था? एक होता है प्रिय माध्यम, देखिए माध्यम बहुत सारे काम में लोग करते हैं, लेकिन एक प्रिय होता है जिसको बार बार वो लोग इस्तेमाल करते हैं। तो सतीश गुजराल का भी एक प्रिय माध्यम था। <clears throat> क्या कोलाज माध्यम था उनका प्रिय, टेम्परा माध्यम था, एक्रेलिक माध्यम था या जल रंग माध्यम था? तो चलिए लाइक शेयर के साथ उम्मीद करता हूं कि आप लोग आगे बढ़ रहे होंगे। प्यार मोहब्बत कमेंट्स पे आप लोग के देखने को हमें मिलता है और दिल को जो है बहुत अच्छा लगता है, मेहनत के साथ इतना प्यारा प्यारा कमेंट्स देते हैं जब आप लोग। इसका सही जवाब है मित्रों कोलाज माध्यम। ठीक है, चौदह नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या चौदह कह रहा है, पैक ग्रुप का वह सदस्य जो युवा चित्रकारों के साथ प्रदर्शनी करता था सिर्फ। ठीक है, पैक ग्रुप का एक सदस्य था जो युवा चित्रकारों के साथ, मतलब कहने का मतलब यह है कि वो एक ऐसी शख्सियत जो युवा चित्रकारों को के साथ प्रदर्शनी करने का मतलब ये ये हुआ कि युवा चित्रकारों को ये कह लीजिए कि चांस देना। ठीक है, यानी जो युवा कलाकार अपने आप में उभर रहे थे, अपने साथ उनकी प्रदर्शनियों में प्रदर्शनी करते थे, जिससे कि उनको जो है एक तरह से चांस दिया दे, दे रहे थे। वो कौन कलाकार थे? गुलाम मोहम्मद शेख, अब्दुल रहमान जुगताई, सैयद हैदर रजा या के एच आरा, कौन थे? ठीक है, तो मित्रों वो थे सैयद हैदर रजा। आगे बढ़ते हैं।
पंद्रहवां प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, कह रहा है पंद्रहवां प्रश्न कि एम एफ हुसैन का कौन सा चित्र क्रिस्टी की नीलामी में इनमें से बिका था? इनमें से कौन सा चित्र है एम एफ हुसैन का जो क्रिस्टी की नीलामी में बिका था? ये हमारा आपका पंद्रहवां प्रश्न स्क्रीन पे मौजूद है। ठीक है, क्या दुर्गा था, कपल था, मदर टेरेसा या नीली रात? चलिए फटाफट मित्रों कमेंट्स करते जाइए। तो हुसैन साहब का कौन सा इसमें से चित्र है जो बिका था आपके क्रिस्टी की नीलामी में? तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? इसका हो जाएगा बी, कपल। कौन सा? कपल। कितने में बिका था? डेढ़ लाख करोड़, सॉरी डेढ़ लाख डॉलर में। कितने में? डेढ़ लाख डॉलर में हुसैन का क्रिस्टी की नीलामी में कपल नामक जो है चित्र जो है उनका बिका था। <coughs> चलिए अगला प्रश्न है, एम एफ हुसैन ने दुर्गा के रूप में इनमें से किनको चित्रित किया? किस रूप में? दुर्गा के रूप में। कॉमन पॉइंट है हमारा, हुसैन के द्वारा दुर्गा के रूप में चित्रित किया गया माधुरी दीक्षित को, अमृता राव को, उर्मिला मातोंडकर को या फिर इंदिरा गांधी को। ठीक है, इनमें से किस शख्सियत को दुर्गा के रूप में हुसैन साहब ने चित्रित किया? ठीक है, कई लोग के दिमाग में चल रहा होगा कि हुसैन साहब जो है वो माधुरी दीक्षित से प्यार करते थे, मोहब्बत करते थे, उस उम्र में भी ये उन्होंने खुद कहा था, तो गेस कर रहे होंगे कि उन्हीं का ही बनाया गया, बल्कि उन्होंने इंदिरा गांधी का जो था दुर्गा के रूप में चित्रित किया था उन्हें, इंदिरा गांधी। सत्रह नंबर, मदर गार्डेस नामक मूर्ति के मूर्तिकार हैं। मदर गार्डेस नामक मूर्ति के मूर्तिकार कौन है? रामकिंकर बैज, डीपी राय चौधरी, सरवरी राय चौधरी या धनराज भगत। ठीक है, सत्रहवां प्रश्न है जिसका सही जवाब है ए, रामकिंकर बैज। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कह रहा है कि भारत के आधुनिक तथा लोक कला के सेतु के रूप में प्रसिद्ध हैं जगदीश स्वामीनाथन, मकबूल फिदा हुसैन, के के हैबर या एन एस बेंद्रे। भारत के आधुनिक और लोक कला के सेतु के रूप में कौन प्रसिद्ध है इसमें से? तो मित्रों वो हैं के के हैबर। आगे बढ़िए।
उन्नीस नंबर प्रश्न कह रहा है, रविन्द्रनाथ टैगोर की कला को बच्चों की कला किसने कहा था? ठीक है, आर एन टैगोर की कला को क्या कहा था? बच्चों की कला। आनंद कुमार स्वामी ने कहा था, आनंद कुमार बोस ने कहा था, ए बी हैवल ने कहा था या गगनेंद्र नाथ टैगोर ने कहा था? किस शख्सियत ने कहा था कि रविन्द्रनाथ टैगोर की कला जो है वो बच्चों की कला है? तो मित्रों, आनंद कुमार बोस ने ये बात कही थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बीसवां प्रश्न आपके स्क्रीन पे है और कह रहा है, रविंद्रनाथ टैगोर का ग्रंथ जीवन स्मृति का चित्रण किया था। जीवन स्मृति जो है वो रविंद्रनाथ टैगोर का ग्रंथ है और उस ग्रंथ का चित्रण इसमें से किस शख्सियत ने की थी? अवनींद्रनाथ टैगोर ने, नंदलाल बोस ने, असित कुमार हल्दर ने या गगनेंद्र नाथ टैगोर ने? तो मित्रों, लाइक का सिलसिला और शेयर का सिलसिला उम्मीद है आप जारी रखे होंगे। और ये हमारा बीसवां प्रश्न है जिसका सही जवाब है गगनेंद्र नाथ टैगोर। कल मैंने वीडियो नहीं दिया था क्योंकि कल मेरे सन का बर्थडे था, आप लोगों ने नोटिस भी दिया था और बहुत सारी शुभकामनाएं भी आपने दी थी, इसके लिए आपका धन्यवाद है, हमेशा रहेगा। रिश्ते ऐसे ही जुड़े रहते हैं दोस्त ज़िंदगी में जब तक हैं, क्योंकि ज़िंदगी बहुत छोटी है। चलिए इक्कीसवें प्रश्न पे चलते हैं। इक्कीसवां प्रश्न कह रहा है, भरहुत कला शैली में अभी तक निर्विर निर्विवाद, ठीक है, निर्विवाद रूप से पहचाने गए जातक कथाओं को वर्गीकृत किया जा सकता है कितने वर्गों में? ठीक है, भरहुत कला शैली में अभी तक निर्विवाद रूप से पहचाने गए जातक कथाओं को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? इक्कीसवां प्रश्न है। ठीक है, जिसका सही जवाब है तीन वर्गों में। आगे बढ़िए, अगला प्रश्न है, भरहुत की शिल्पकला के विषय वस्तु का अध्ययन कितने आधारों पर किया गया है? भरहुत की शिल्पकला के जो विषय वस्तु हैं उसका अध्ययन कितने आधारों पर किया गया है? तीन, पाँच, छह या नौ? ठीक है, तो इसका सही जवाब है मित्रों छह। कितने आधारों पे? <coughs> छह आधारों पे। अगला प्रश्न है, भरहुत स्तूप के टीले में कनिंघम को कौन से काल की ईंटें प्राप्त हुई थी? कनिंघम को भरहुत स्तूप के टीले पे कौन से काल की ईंटें प्राप्त हुई थी? शुंग काल की, मौर्य काल की, गुप्त काल की, इनमें से कोई नहीं। तो मित्रों इसका सही जवाब हो जाएगा मौर्य काल की। ठीक है, अगला प्रश्न देख लीजिए, आपके स्क्रीन पे है। प्रश्न का कहना है, इनमें से कौन से काल में काष्ठ के स्थान पर पत्थर और ईंटों का अधिकाधिक प्रयोग हुआ था? सातवाहन काल में, गुप्त काल में, वाकाटक काल में या मौर्य काल में? कौन से काल में काष्ठ के जगह पे पत्थर और ईंटों का ज्यादातर प्रयोग हुआ था? तो मित्रों मौर्य काल में हुआ था। ठीक है, पच्चीसवां प्रश्न देखिए, किसके अनुसार मौर्य युग के बाद कला का क्लासिकल युग प्रारंभ हुआ था? यानी किसने इसमें से कहा था कि मौर्य युग के बाद कला का जो है क्लासिकल युग प्रारंभ होता है? ये लाइन किसने कही थी? रामानाथ मिश्र ने, मेजर कोल ने, जॉन मार्शल ने या मोहम्मद हमीद कुरैशी ने? ठीक है, तो चलिए सिलसिला बढ़ते हुए पच्चीसवें प्रश्न की तरफ है और उम्मीद है कि फाइनल सबमिट से पहले आप लोग पूरी परफॉर्मेंस दे देंगे, जिसका सही जवाब है इसका रामनाथ मिश्र, रामानाथ मिश्र। ठीक है, छब्बीसवां प्रश्न कह रहा है आपके स्क्रीन का, कौन से राज्य से प्राप्त यक्षी प्रतिमा का स्थानीय नाम तेलिन है? स्थानीय नाम वहां तेलिन है एक यक्षी प्रतिमा का, वो किस राज्य में प्राप्त हुई? उत्तर प्रदेश में, आंध्र प्रदेश से प्राप्त हुई अच्छी प्रतिमा है, या मध्य प्रदेश से प्राप्त हुई अच्छी प्रतिमा है, या पंजाब से जिसका स्थानीय नाम तेलिन है। ठीक है, तो मित्रों मध्य प्रदेश से जो ये अच्छी प्रतिमा हमें प्राप्त हुई उसका स्थानीय नाम तेलिन है। सत्ताईसवां प्रश्न जो है वो कह रहा है, रामपुरवा स्तंभ पर कौन सा जानवर शीर्षक युक्त है? ध्यान से देखिएगा, रामपुरवा स्तंभ पर शीर्षक युक्त कौन सा जानवर है? सिंह का, अश्व का, गज का या वृषभ का? ठीक है, तो सारनाथ में तो सिंह का है, लेकिन रामपुरवा स्तंभ पर जो है मित्रों वृषभ का है, याद रखिएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, युवांडग ने अशोक द्वारा स्थापित कितने स्तंभों का उल्लेख किया? फाह्यान और युवांडग ये लोग चीनी यात्री थे, वृतांत चित्र यात्रा कर रहे थे और उस समय उन्होंने अपने अपने अशोक के बारे में बहुत कुछ लिखा। उसी में युवांडग ने जो है अशोक द्वारा स्थापित कितने स्तंभों का उल्लेख किया। वैसे तो मैंने आपको याद होगा परसों के वीडियो में पढ़ाया था कि अशोक ने चौदह स्तंभ बनवाए, लेकिन इन्होंने जो है युवांडग ने जो है अशोक द्वारा स्थापित कुछ और ही स्तंभों का उल्लेख किया है। पंद्रह स्तंभों का चौदह, पंद्रह, सोलह या सत्रह स्तंभों का, ठीक है। चौदह का नहीं किया है, ये अभी अब क्लियर हो गया आपका, मैंने पहले ही बता दिया है डिस्कशन में कि बता चुका हूँ। तो इसका सही जवाब है मित्रों पंद्रह स्तंभों का। सेकेंड लास्ट प्रश्न, बेहतरीन प्रश्न है। ए रामचंद्रन की कला संसार नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ए रामचंद्रन की कला संसार, इस पुस्तक के लेखक क्या विनोद भारद्वाज हैं, बुद्ध घोष, अनंत खैरनार या अंजलि इला मेनन? ठीक है, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है। बुकों से संबंधित प्रश्नों में एक ये भी है, इस शामिल है। ए रामचंद्रन की कला संसार पुस्तक का ही नाम है, किसने लिखा? तो मित्रों इसको लिखा विनोद भारद्वाज ने, ठीक है। और वीडियो का आखिरी प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। रुकैया बानो, नादिया बानो और सफाई बानो, साइफा बानो निम्न में से किस शैली की महिला चित्रकार थी? राजस्थानी कला की, पहाड़ी कला की, राजपूत कला की या मुगल कला की? ठीक है, नादिरा बानो, रुकैया बानो और साइफा बानो, ये तीनों किस शैली की चित्रकार थी? तो मित्रों ये थी मुगल शैली की चित्रकार। तो उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो में बताए गए प्रश्न आपको बेहद पसंद आए होंगे। तो लाइक शेयर के साथ आगे बढ़ते रहिएगा और आज के लिए दीजिए कल फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ अच्छे प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, गुड नाइट, शुभ रात्रि।